मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। मन अगर आपके कहे अनुसार चल रहा है तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता, आपको खुश रहने से कोई नहीं रोक सकता, आपको स्वस्थ रहने से कोई नहीं रोक सकता। पहली चीज, मन को कंट्रोल करने की कोशिश करना छोड़ दीजिए। ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आप मन को कंट्रोल नहीं कर सकते, उसे एक दिशा दे सकते हैं। जब मन बेकाबू हो रहा हो, इधर उधर डोल रहा हो, थॉट्स आ रहे हो बहुत ज्यादा, तो आपको क्या करना है, अपने थॉट्स को देखना शुरू कर देना है। देखिए, अगर आप विचारों को रोकने की कोशिश करेंगे ना तो वो और ज्यादा बढ़ेंगे। What you resist that persist. अगर मैं आपसे कहूं कि आपको सोचना नहीं है, आपको एक बंदर के बारे में नहीं सोचना है, तो क्या होगा? मन में उस बंदर के बारे में विचार आने लगेंगे। तो आपको विचारों को रोकना नहीं है, उन्हें देखना शुरू कर देना है। आपको आश्चर्य होगा कि आपके विचार खत्म हो गए, मन में कोई थॉट आ ही नहीं रहा। ये तो आपने खुद ने प्रैक्टिकल देखा होगा कि ऑफिस में जब काम कर रहे हैं कोई थॉट्स नहीं आते हैं, लेकिन रात को जब सोने के लिए जाते हैं तो हजारों थॉट्स आपके ऊपर हमला कर देते हैं, सैलाब आ जाता है, आपको नींद नहीं आती है, इतने थॉट्स आते हैं। एक बहुत पावरफुल टेक्निक बता रही हूँ। जैसे जहाज होता है ना, समुद्र में तूफान आया हुआ है, इधर उधर डोल रहा है, तो क्या करते हैं, एक बड़ा सा एंकर लेते हैं और उसे समुद्र के तल में गाड़ देते हैं। जब मन इधर उधर डोल रहा हो तो आपकी सांसें उस लंगर का काम करती हैं, उस एंकर का काम करती हैं। तो सोते समय या जब भी आपका मन इधर उधर डोल रहा है ना, अपनी सांसों पर ध्यान लगा दें। हर सांस को शरीर में आते और जाते हुए देखें। यकीन मानिए दो मिनट के अंदर अंदर आपका मन शांत ना हो जाए तो मुझे बताइएगा। और जब मन शांत होता है तो जानते हैं ना, आप ज्यादा रिलैक्स रहते हैं, आशावादी रहते हैं, ज्यादा फोकस्ड रहते हैं, जीवन के प्रति आपका नजरिया बदल जाता है, आप ज्यादा पॉजिटिव रहने लगते हैं। आज ही इसे करके देखें और अपने एक्सपीरियंस और अपने डाउट्स आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।